हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं चिवड़ा और ये आलू का बहुत ही टेस्टी nashta recipe. इसे पोहा भी बोला जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कप हमने ये पोहा ले लिया है और तीन आलू को हमने छील लिया है और ग्रेट कर लेंगे इस तरीके से, देख सकते हैं। इस तरह से हमने सभी को ग्रेट कर लिया है और इसमें हम पानी डालते हैं। इसमें स्टार्च भी ख़त्म हो जाएगा और अच्छी तरह से साफ़ भी हो जाएगा। तो इस तरह से ये जो चिप्स जो है उस पर हम पानी डाल रहे हैं। इसमें जो एक्स्ट्रा है वो भी निकल जाएगा, जो बचा हुआ है ये है ग्रेट हमने किया था उसको। तो इस तरह से हमने निकाल लिया है। पानी में पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। बहुत अच्छा से इसको धो लेंगे फिर दो तीन बार करके। तो इसको हम छानेंगे। इधर हमने ये पोहा लिया हुआ है और इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो मिक्सी के जार में डालकर पाउडर बना लेते हैं। इस तरह से देख सकते हैं सूजी की तरह ये हो चुका है। इधर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। इसमें एक टेबल स्पून सरसों ऑयल डालते हैं, एक चौथाई टीस्पून जीरा डालते हैं और एक हरी मिर्च काट कर डाल दे रहे हैं। और ये जो आलू हमने रखा हुआ है इसको हमने धो लिया था और इसी में डाल देते हैं पानी से छान करके और इस तरह से चलाते रहेंगे। फ्लेम को हमने लो रखा हुआ है। हल्दी पाउडर एक चौथाई टीस्पून, एक चौथाई टीस्पून जीरा काली मिर्च का पाउडर और रेड चिली पाउडर दो पिंच हमने इसमें डाला हुआ है। इस तरह से हम सभी को मिला लेते हैं और ये देख पा रहे होंगे ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाएगा, मसाले का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा हमारे नाश्ते में। तो इस तरह से हम चला रहे हैं लो फ्लेम पे और लास्ट में इसमें हम डाल देते हैं पोहे का पाउडर और इसी तरह से पूरा अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फ्लेम को बढ़ाना नहीं है। वैसे थोड़ा बहुत आलू जो चिपका हुआ था वो भी निकल जाएगा और बहुत अच्छा मिक्स हो जाएगा। इसमें गुठली इस तरह से बिल्कुल नहीं बनेगा और इस तरह से देख पा रहे होंगे कितना अच्छा ये देखने में ही लग रहा है। और थोड़ा बहुत और अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। कलर भी इसमें बहुत अच्छा दिख रहा है और ये कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपका हुआ है, देख पा रहे होंगे। हमने सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे। एक कप हमने पानी लिया है एक कप पोहे के लिए और हाफ़ अभी हमने यूज किया है। और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद फिर से हम पूरा पानी डालेंगे। तो ऐसे मिक्स हमने कर लिया है थोड़ा सा और पूरा पानी हम इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरह से इस तरह से सॉफ्ट हो जाएगा और पूरा हम मिक्स कर ले रहे हैं। हल्का सा ये मिक्स करेंगे। उसके बाद अभी हमने नमक यूज नहीं किया है, अब हम नमक इसमें डाल देते हैं हाफ़ टी स्पून। वैसे टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक इसमें डाल सकते हैं, तो हाफ़ टी स्पून बिल्कुल परफेक्ट है। हाफ़ टेबल स्पून इसमें हम तिल ऐड कर देते हैं। इसमें ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना ना डालें। तो इस तरह से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से सभी को मिक्स कर लेते हैं और अच्छी तरह से ये डो का फॉर्म में आ जाना चाहिए। तो इस तरह से हम पूरा लो फ्लेम पर ही इसको बना रहे हैं।
अच्छी तरह से ये डो की तरह हो चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे। देख पा रहे होंगे काफ़ी थिक लग रहा है। गैस को अब बंद कर दे रहे हैं और अच्छी तरह से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। जो भी हमने डाला हुआ है नमक और ये तिल जो हमने डाला हुआ है और थोड़ा बहुत जो चिपका हुआ है कढ़ाई के नीचे इस तरह से, तो ये पूरा निकल जाएगा। तो इस तरह से हमने सभी को मिक्स कर लिया है और बहुत अच्छा ये डो हमने तैयार कर लिया है। तो एक प्लेट में हम प्लेट को ग्रीस करेंगे सबसे पहले, क्योंकि उसमें हमको जमाना है। तो प्लेट में हमने ऑयल थोड़ा सा डाल दिया है अच्छी तरह से। इस तरह से हम पूरा फैला लेते हैं और इसमें हम डाल देते हैं जो हमने डो तैयार रखा हुआ है। और इस तरह से अभी काफ़ी गर्म है, हल्का सा ये ठंडा होने दे रहे हैं जैसे कि हम हाथ से पकड़ सकें। और ये हल्का सा ठंडा हो चुका है और हाथ से अच्छी तरह से इसको हम सेट कर लेते हैं इस तरह से। ये बहुत आसानी से सेट हो जाता है। आप एक बार मेरे तरीके से ये नाश्ता ज़रूर बनाकर ट्राई करें, बहुत आसान भी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। हाथ से हमने चारों तरफ से इस तरह से चिकना कर लिया है इस तरह से, और चाकू से इसमें हम कट लगाते हैं क्योंकि ये अभी ठंडा नहीं हुआ है, गर्म ही है, तो कट लगा करके छोड़ देते हैं और ठंडा होने के बाद इसको हम निकालेंगे ये पीसेस को। तो इस तरह से हम बर्फ़ी का शेप इसमें दे रहे हैं। आप जिस तरह से ब्रेड का शेप देना चाहें, जिस तरह से आपको अगर आप शेप पसंद हो उस तरह से आप कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से छोटा-छोटा बहुत ही अच्छा लगता है और फ्राई करने में आसानी होता है। तो इस तरह से हमने पीसेस कर लिया है और ऐसे सभी को निकाल लेंगे। अभी गर्म है तो ये टूट सकता है, तो इसलिए अभी हम छोड़ देते हैं, ठंडा होने देते हैं और सभी को निकाल लेंगे। ये ठंडा हो चुका है। उधर हमने कढ़ाई में ऑयल भी गरम कर लिया है। तो ऐसे एक बैच में जितना आ सके उतना हम डाल लेंगे। देख पा रहे होंगे पीसेस कैसा है। तो इस तरह से ये थोड़ा मोटा मोटा सा है, ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो इस तरह से हमने सभी को डाल दिया है एक बैच में और ये फ्राई हो रहा है। जब नीचे से फ्राई हो जाए तो इसको पलट लेंगे इस तरह से और अलट पलट कर मीडियम फ्लेम पर इसको हम सेकेंगे। अंदर बाहर अच्छी तरह से सेकेगा। बाहर से इतना क्रिस्पी, इतना अच्छा लगता है कि पूछिए ही नहीं। तो इस तरह से बहुत अच्छा से हम सेक रहे हैं और थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन और हम होने देते हैं, उसके बाद हम निकाल लेते हैं। कलर बहुत अच्छा आ चुका है, इसको हम निकाल ले रहे हैं। दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई करके हम निकाल लेंगे। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो देखा आपने कितना झटपट ये नाश्ता हमारा बन चुका है। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही क्रिस्पी है। आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत पसंद आने वाला है। कभी पोहे भी बच जाते हैं या मार्केट में मिल जाते हैं तो बहुत आसानी से तो आप इसे बना सकते हैं।